एक बात तो इस फिल्म की जो अच्छी है, इसमें सेट्स और कॉस्ट्यूम्स बहुत अच्छे और बहुत महंगे हैं।
आपसे किसी ने इस फिल्म का परिचय करवाया? मतलब ये कि आपने दर्शन किए पूरे ताजमहल फिल्म के?
आ, मैंने डीवीडी पर देखी।
ओमपुरी मतलब पूरी?
ओमपुरी क्या आ, नहीं, लाइट चली गई थी तो इसलिए थोड़ी सी देख सका मैं।
<laughs> महापुरुष, फिर लाइट तो आई नहीं होगी।
नहीं नहीं, लाइट आ गई थी मगर मुझे और ज़रूरी काम थे, इस वजह से मैं इसको मुकम्मल नहीं देख सका। आप एक डेलीगेशन के साथ पाकिस्तान आए।
जी महाशय।
और अभी तक कोई आपने ऐसी बात नहीं की। जब इंसान किसी वजह से दूसरे मुल्क जाता है, जिस काम से वो आता है, तो चाहे फिल्म कैसी भी हो, आपको फिल्म की तारीफ़ करना चाहिए थी, क्योंकि आपके वतन की फिल्म पाकिस्तान में रिलीज़ हुई है और आप हिंदुस्तान के अखबारों में अक्सर फिल्मों के बारे में लिखते हैं।
जी महाशय, जी महाशय, जी जी जी, अवश्य अवश्य लिखते हैं।
ताजमहल के बारे में क्या लिखा था?
ताजमहल के बारे में हमने ये सूचना दी, जनता को ये सूचना दी कि बाईस हजार कलाकारों ने मिलके अपना फन, अपनी कला ताजमहल को अर्पण की, नक्शी निगारी अर्पण की। लेकिन मेरा हृदय टूट गया महाशय, मेरा हृदय टूट गया। कलयुग आ गया है, कलयुग आ गया है कि ताजमहल देखने के लिए बाईस पुरुष भी नहीं आए। ये कलयुग है, कलयुग है, कलयुग है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, एक सूचना देता हूँ। आने वाले दिनों में महाशय, पाकिस्तान हिंदुस्तान की फिल्मों की बहुत बड़ी मंडी साबित होगी। अब आप लोगन को चाहिए कि वह जो फिल्म बना रहे हैं वहाँ से एक फिल्म यहाँ मुगलों की और इंपोर्ट करें, और फिल्म का नाम है बंटी और बबली।
बंटी और बबली मुगलों की फिल्म कहाँ से आ गई?
बंटी आइडिया था बाबर, शहंशाह बाबर का, और बबली आइडिया था शहंशाह अकबर का। बाबर बबली, अकबर बंटी।
क्या हो गया? ये एक प्रोग्राम है जिसमें आप मेहमान हैं और आप भारत से तशरीफ़ लाए हैं।
महा महापुरुष, कला किसी की मीरास
ये वहाँ के कोई अवार्ड्स का फंक्शन नहीं है कि हर अवार्ड के फंक्शन में आप इस तरह की बात करने की इजाज़त है आपको। ये एक नॉर्मल टीवी का प्रोग्राम है और हम
नहीं, ये भी हमारी कला में सब नॉर्मल है।
तो क्या गा रहे थे आप अभी?
ए कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना, कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नहीं, कजरा रे कजरा। हाँ
कमाल है।
हाँ
हिंदुस्तान में असल में ये फिल्मों फिल्मी माहौल जो है ये बहुत ज़्यादा है, हर फंक्शन में पता चले।
बहुत
मगर मैं ये कह रहा था आपसे कि पचहत्तर करोड़ की फिल्म ताजमहल, उसको हिट होना चाहिए था।
महापुरुष, आगरा में तो हमने सुना कि सिनेमा हॉल वाले सौ सौ भारत का रुपया दे रहे थे पूरी फिल्म देखने के लिए, और जो महापुरुष आधी फिल्म देख के वापस जा रहे थे, सिनेमा हॉल वाले उनसे पचास पचास रुपए वापस ले रहे थे। ये दान नहीं था, ये वाकई था।
ये मैं आपसे कहूँ, बहुत सी अच्छी फिल्मों की किस्मत ख़राब होती है। ताजमहल बहुत मेहनत और मोहब्बत से बनाई गई थी।
बात ये है महापुरुष कि भगवान की दया से शहंशाह शाहजहां जो है वो परलोक सिधार गए। अगर वह जिंदा होते तो भारत से चार पांच खान जो है लापता हो जाते। तीन हजार हेलमेट बनाई गई ताजमहल में काम करने वालों के लिए, और उसमें से बारह हेलमेट, केवल बारह हेलमेट फिल्म बनाने वाले पहन के पूरे भारत में मटर गश्त कर रहे हैं। धन्य हो, घोर अन्याय है, घोर अन्याय।
सिर्फ हम लोग हेलमेट्स की बात नहीं करें, वो महल के सीन, मार्बल, लकड़ी के दरवाजे, मुमताज़ महल के ब्लाउज़।
अब वही मुमताज़ महल पे जो नक्श निगारी गुंबदों पे हुई थी, वही ड्रेस के जो डिज़ाइन है वो यहाँ की कलाकाराओं के ऊपर हुई थी ताजमहल में। आप देखें, देखें,
चलिए छोड़े इस बात को, आपको पाकिस्तान कैसा लगा?
परसों तक तो बहुत ही यानी चतुराई की बात नहीं कर रहा हूँ मैं आपको, मैं बहुत सादगी से आपको बता रहा हूँ कि परसों तक बहुत ही भला लगा।
क्या मतलब परसों तक पाकिस्तान अच्छा लगा?
बात यह है कि जहाँ पर इसकी मुहूर्त हुई थी कराची में, जिस थिएटर में, वह थिएटर के सामने से मैं जा रहा था। किसी ने जाके थिएटर के मैनेजर से ये कान में कह दिया कि नूरजहां डेलीगेशन में जो एक डेलीगेशन का मेंबर है यहाँ से गुजर रहा है। अब क्या है कि मैं तो सती सावित्री की तरह से जा रहा था, वहाँ से वह मैनेजर आया, मेरी गुद्दी थामी और आके कहने लगा चल अंदर। मैंने कहा कहाँ? कहने लगे चल अंदर। अंदर ले जाके थिएटर में बिठा के कहा पूरी फिल्म मेरे साथ देख। मैंने कहा ये अन्याय है, ये अन्याय है, क्षमा चाहता हूँ। बोले नहीं, पूरी फिल्म देख। देखी
तो आपने फिल्म देखी फिर बैठ के। मैंने सुना है आप अपने साथ ताजमहल के सिलसिले में कोई किताब भी लाए हैं।
किताब तो लाए हैं, लेकिन फिल्म अर्पण करने के बाद मैनेजर ने, हम आपको एक बात क्षमा चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि मैनेजर ने हमें वो वो सुनाई है, क्या फिरोज खान ने लाहौर में आप लोगों को सुनाई होगी जो मैनेजर ने हमें सुनाई है।
ये तो बहुत गलत बात की मैनेजर ने। चले ये किस्सा तो ख़त्म हुआ, मगर ये कि मैंने सुना है कोई किताब लेके आए हैं आप अपने साथ।
The making of the motion picture. लेकिन ये मोशन पिक्चर बनने के बाद फिल्म बनाने वालों को मोशन लग गए।